ज्यूरिसडिक्शन के रिगार्डिंग टॉपिक हमने डिस्कस कर लिया और प्लेस ऑफ सुइंग के रिगार्डिंग भी हमने टॉपिक है वो डिस्कस कर लिया अपनी लास्ट वीडियोस के अंदर। तो अब हमें ये पता चल गया कि किसी मैटर के रिगार्डिंग अगर हमें suit फाइल करना है तो वो कौन सी कोर्ट की ज्यूरिडिक्शन में है और कौन सी कोर्ट में उसे फाइल किया जाएगा। अब इसके बाद में बात आती है कि उस suit को वहाँ पर इंस्टीट्यूट कैसे करेंगे, जो कि फर्स्ट स्टेज है ऑफ अ सिविल suit की। एक सिविल suit को किसी भी कोर्ट के में ट्रायल करने के लिए एक फर्स्ट स्टेज होती है उसको इंस्टीट्यूट करना, जो कि हमने एक अपनी वीडियो के अंदर डिस्कस किया है stages of a civil suit में। तो आज हम उसी फर्स्ट स्टेप को यानी कि institution of suit को इस वीडियो में डिटेल में डिस्कस करने वाले हैं। तो इस वीडियो को एंड तक जरूर देखें, लेकिन उससे पहले हम क्या चीज़ डिस्कस करेंगे, हम डिस्कस करेंगे कि एक suit क्या है, यानी कि what is a suit और उसके essentials क्या क्या हैं, यानी कि एक suit को फाइल करने के लिए किन किन चीज़ों की रिक्वायरमेंट होती है, कब हम कहेंगे कि ये जो पार्टिकुलर मैटर है जो कि कोर्ट में फाइल किया गया है वो एक suit है। और हम देखेंगे कि institution of suit के रिगार्डिंग जो CPC में प्रोविजन कौन-कौन से सेक्शन या ऑर्डर में दिए गए हैं। तो hi guys, how are you all. तो अब हम इस टॉपिक को डिटेल में डिस्कस करने वाले हैं इस वीडियो में। और यदि आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन भी दबा लें ताकि नोटिफिकेशन आपको जब भी वीडियो अपलोड हो तो मिल जाए। और CPC के रिगार्डिंग एक प्लेलिस्ट है जो इस चैनल पर अपलोड की गई है, जो कि आप आई बटन में जाकर के या फिर चैनल के प्लेलिस्ट सेक्शन में जाके एक्सेस कर सकते हो। तो अब सबसे पहले हम देखते हैं कि एक suit क्या है। वैसे देखा जाए तो जो टर्म suit है वो CPC के अंदर यानी कि इस कोड के अंदर कहीं पर भी डिफाइन नहीं की गई है। बट अब यहाँ पर हम देखेंगे कि डिक्शनरी मीनिंग या फिर केस लॉज के आधार पर हम suit किसे कह सकते हैं। अब सबसे पहले देखेंगे डिक्शनरी मीनिंग के आधार पर, जो कि ब्लैक लॉ डिक्शनरी के आधार पर है, जिसमें suit को क्या कहा गया है कि is a generic term of comprehensive significance referring to any proceeding. किसी भी प्रोसीडिंग को जो रेफरिंग करने वाली कॉम्प्रीहेंसिव सिग्निफिकेंस है, जो कि बाय वन पर्सन और persons against the another और other in a court of law. एक कोर्ट ऑफ लॉ में कोई भी प्रोसीडिंग बाय वन पर्सन या एक से ज़्यादा से द्वारा किसी दूसरे के खिलाफ, जिसमें प्लेंटिफ परस्यूज क्या करता है रेमेडी जो कि लॉ है उसे अफोर्ड्स करता है। किस लिए? For the redress of any injury और the enforcement of right, whether at law और इन इक्विटी, चाहे वो लॉ में है या इक्विटी में है, उसके जो इंजरी हुई है उसके रेड्रेस के लिए या फिर किसी राइट की इन्फोर्समेंट के लिए जो लॉ उसे अफोर्ड करता है रेमेडीज़, वो यहाँ पर परस्यू करने के लिए जो प्लेंटिफ के द्वारा यहाँ पर फाइल की गई कोई प्रोसीडिंग है किसी के खिलाफ, उसे यहाँ पर suit कहा गया है as per the dictionary meaning. अब देखते हैं एक केस लॉ या फिर कहें उसको कॉमन पैरेललेंस के आधार पर। तो यहाँ पर जो केस लॉ कौन सा है, Ethiopian airline versus Ganesh Narayan Sabo, जो 2011 का केस है, जिसमें suit जो टर्म है उसे किस तरह से डिफाइन किया गया है कि suit is taken to include all proceeding of judicial और क्वासी जुडिशियल नेचर जिनके अंदर जो डिस्प्यूट ऑफ एग्राइड पार्टी है वो एडजुडिकेटेड होते हैं बिफोर एन इम्पार्शियल फॉर्म। एक इम्पार्शियल फॉर्म के सामने कोई भी जो अग्राइड पार्टी का डिस्प्यूट है वो वहाँ पर एडजुडिकेटेड होता है, उसे हम यहाँ पर उस तरह की जितनी भी प्रोसीडिंग है उनको यहाँ पर सूट कहेंगे। साधारण तौर पर अगर section 26 की बात करें तो वहाँ पर एक सूट किसे कहा गया है? वहाँ पर सूट उस सिविल प्रोसीडिंग को कहा गया है जो कि इंस्टीट्यूटेड हुई है by the presentation of a plaint, यानी कि प्लेंट की प्रेजेंटेशन के थ्रू इन ए कोर्ट कोई भी सिविल प्रोसीडिंग अगर स्टार्ट होती है तो उसे यहाँ पर सूट कहा गया है as per the section 26 of the CPC. तो ये था सूट का मीनिंग या डेफिनेशन जो कि हमने कुछ एक केस लॉ डिक्शनरी मीनिंग के आधार पर देखा। अब देखते हैं कि essentials क्या क्या हैं एक सूट के। यहाँ पर फोर essential दिए गए हैं एक सूट के रिगार्डिंग। फर्स्ट है अपोजिंग पार्टी, सेकंड है subject matter in dispute and third है cause of action and fourth है रिलीफ। अब फर्स्ट वाला जो अपोजिंग पार्टीज है, यहाँ पर क्या कहा गया है कि जो किसी भी सूट के लिए यहाँ पर दो या दो से ज़्यादा पार्टीज का होना ज़रूरी है। तो ये जो पार्टीज़ के रिगार्डिंग टॉपिक है वो हम अपनी नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे, जिसमें हम देखेंगे कि पार्टीज़ क्या हैं, ज्वाइंडर ऑफ पार्टीज़ क्या है, मिस ज्वाइंडर क्या है, इसके रिगार्डिंग जितने भी प्रोविजन है जो कि हमारे order 1 ऑफ CPC में दिए गए हैं वो सारे डिस्कस करेंगे। उसके बाद में आता है subject matter in dispute. Subject matter क्या है? सब्जेक्ट मैटर वो मैटर है जिसके रिगार्डिंग वो जो सिविल सूट है वो वहाँ पर डिस्प्यूटेड हुआ है, उस जिस यानी कि जिसके रिगार्डिंग, जिस मैटर के रिगार्डिंग वहाँ पर जो रिलीफ मांगी गई है या कोई कॉज ऑफ एक्शन है उन जिसको यहाँ पर डिस्कस किया जाएगा या कंसीडर किया जाएगा उसको यहाँ पर सब्जेक्ट मैटर कहा गया है। एंड उसके बाद में आता है cause of action. Cause of action को हम यहाँ पर बहुत इंपॉर्टेंट कह सकते हैं, क्योंकि अगर किसी भी सूट के अंदर कोई काज ऑफ एक्शन नहीं है तो उस केस के अंदर वहाँ पर जो कोर्ट है वो उस प्लेंट को यहाँ पर रिजेक्ट कर सकती है। तो काज ऑफ एक्शन वो सेट ऑफ फैक्ट्स या सर्कमस्टेंसेस हैं जो कि एक प्लेंटिफ से क्या रिक्वायर्ड किया जाता है कि वो उनको प्रूव करे। तो इस आधार पर हम काज ऑफ एक्शन को यहाँ पर लीगल मीनिंग देने की कोशिश करें तो वो क्या है कि एवरी फैक्ट जो कि नेसेसरी है फॉर द प्लेंटिफ के लिए, किस किस लिए, टू बी प्रूव्ड करने के लिए विद अ व्यू, किस व्यू से, to obtain a decree in his favour. आप अपने फेवर में अगर वो कोई डिक्री लेना चाहता है तो उस मैटर के रिगार्डिंग अगर वो प्रूव करता है कोई भी फैक्ट तो वो यहाँ पर वो काज ऑफ एक्शन माना जाता है, यानी कि वो फैक्ट्स जो कि उसके राइट को यहाँ पर कॉन्स्टिट्यूट कर रहे हैं। तो ये था काज ऑफ एक्शन। उसके बाद में आता है रिलीफ। रिलीफ क्या है? किसी भी सूट के अंदर कोर्ट है वो रिलीफ ग्रांट नहीं करेगी। कब तक ग्रांट नहीं करेगी? Unless the relief is specifically claimed by the party, यानी कि जब तक पार्टी के द्वारा कोई रिलीफ स्पेसिफिकली क्लेम नहीं की जाती तब तक कोर्ट है वो उसको रिलीफ ग्रांट नहीं करेगी। वैसे भी जनरली देखा जाए तो वो कैसे ग्रांट करेगी उसको रिलीफ, अगर कोर्ट को पता ही नहीं है कि वो पार्टी है वो क्या रिलीफ चाहती है।
तो अब हमने suit का मीनिंग भी देख लिया, क्या चीज़ है, इसके essential देख लिया। अब देखते हैं कि suit को इंस्टीट्यूट कैसे करते हैं कि कोर्ट के अंदर। तो इसके रिगार्डिंग जो section 26 and order 4 है वो प्रोवाइड करते हैं प्रोविजन, किस लिए, for the institution of a suit. अब section 26 क्या कहता है, तो यहाँ पर section 26 क्या कहता है कि every suit shall be instituted by the presentation of a plaint और in such other manner as may be prescribed. तो इसका कहने का मतलब है किसी भी suit का इंस्टीट्यूशन मतलब प्रेजेंटेशन ऑफ अ प्लेंट या फिर कोई अदर मैनर जो कि प्रेस्क्राइब्ड है, तो वहाँ पर उस केस के अंदर हम उसे institution of suit कहते हैं एज पर द section 26। वहीं पर अगर order 4 की बात करें तो order 4 का जो रूल 1 वो क्या कहता है कि every suit shall be instituted by the presenting a plaint in duplicate to the court और such officer as it appoint in this behalf. यानी कि प्रत्येक suit वो कैसे इंस्टीट्यूट होगा, by presenting a plaint in duplicate to the court और किसी ऐसे ऑफिसर को जो कि उस काम के लिए वहाँ पर अपॉइंटेड किया गया है। एंड जो सब रूल 2 क्या कहता है, इसका सब रूल 2 कहता है कि जो प्रत्येक प्लेंट है वो shall comply with the rule contained in order 6 and 7 so far as they are applicable. यानी कि जो order 6 और 7 के अंदर जो भी रूल है रिगार्डिंग द प्लेंट, जो कि हमने अपनी पिछली वीडियोज़ के अंदर डिस्कस किए हैं, जो कि आप ऊपर वाइट आई बटन में जा करके देख सकते हैं, वो यहाँ पर कंप्लाई होने चाहिए। And plaint shall not be deemed duly instituted, कब तक इंस्टीट्यूटेड नहीं मान ली, मानी जाएगी, unless it comply with the requirement specified in sub rule 1 and sub rule 2। And ये जो प्रेजेंटेशन है वो किन के द्वारा की जा सकती है, ये प्लेंटिफ के खुद के द्वारा या फिर किस उसके एडवोकेट के द्वारा या फिर उसके जो रिकॉग्नाइज एजेंट है या फिर एनी पर्सन जो कि ड्यूली ऑथराइज्ड है बाय हिम, तो उनके द्वारा ये जो प्लेंट है वो प्रेजेंट की जा सकती है। अब बात आती है कि प्रेजेंटेशन है वो कब और कहाँ करनी चाहिए, यानी कि time and place of a presentation. एक प्लेंट है वो must be presented to the court और सच ऑफिसर, यानी कि जैसा कि हमने order 4 रूल 1 में देखा था कि जो प्रेजेंटेशन है वो क्या है, टू द कोर्ट और सच ऑफिसर जो कि अपॉइंटेड है इन दैट बिहाफ उसको। एंड जनरली क्या है वो प्रेजेंटेशन है प्लेंट की वो must be on a working day होनी चाहिए and during the office hour. लेकिन फिर भी अगर यहाँ पर कोई रूल नहीं है किस चीज़ के regarding, that is such presentation must be made either at a particular place और पार्टिकुलर टाइम। अगर एक जज है देयरफॉर मे एक्सेप्ट क्या कर सकता है एक प्लेंट को एट हिज रेजिडेंस और at any other place even after the office hour, though यद्यपि he is not bound to accept it but if not too inconvenient, अगर वह उसके लिए इनकन्वीनियंट नहीं है तो जज must accept the plaint if it is the last date of the limitation. अगर वो लास्ट डे है उस लिमिटेशन का तो उस केस के अंदर वहाँ पर जो जज है वो उसको एक्सेप्ट कर सकता है।
अब इसके बाद में बात करते हैं रजिस्टर ऑफ अ suit, यानी कि जो पार्टिकुलर है एवरी suit के वो will be enter होंगे कहाँ पर, in the register of a civil suits. Civil suits का जो रजिस्टर होता है उसमें है जो सभी पार्टिकुलर्स हैं उस प्रत्येक suit के वो एंटर होंगे। ये हमारा order 4 रूल 2 कहता है। And after the plaint is presented, plaint presented हो चुकी है तो इट विल बी स्क्रूटिनाइज्ड होगी by the stamp reporter. Stamp reporter के द्वारा इसको स्क्रूटिनाइज किया जाएगा। अगर वहाँ पर उस प्लेंट के अंदर कोई डिफेक्ट है तो दे विल बी रिमूव्ड होंगे किसके द्वारा, बाय द प्लेंटिफ या फिर उसके एडवोकेट के द्वारा। एंड suit उसके बाद में देर आफ्टर भी क्या होगा, नंबर्ड, एंड उसके बाद में उस suit के नंबर लगेंगे। तो ये थे जो प्रोविज़न institution of suit के रिगार्डिंग जिस, जिसमें हमने एक एक पॉइंट को डिटेल में डिस्कस किया है। आई होप कि आपको इसके रिगार्डिंग, इस टॉपिक के रिगार्डिंग कोई भी डाउट्स थे वो क्लियर हो गए होंगे। और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ में शेयर करें और इस चैनल को सब्सक्राइब करें ऐसी ही और वीडियो पाने के लिए। And thanks for watching, keep learning.